Bandwidth क्या हुआ? Bandwidth की अगर डेफिनेशन बताऊं तो amount of data that can be transmitted over a network in a certain amount of time. इसको समझिए, मतलब एक मैं पाइप से example लेता हूं आपका, ये पाइप है, इससे कितना पानी जा रहा है यहां पर, मान लीजिए एक मिनट में कितना पा-, पानी जा रहा है, है ना, एक मिनट में। इसी पाइप को, ये जो example है वो आप देख ही रहे हैं यहाँ पे, अगर हमारा ये bandwidth छोटा हो जाएगा ना, देखिएगा ये जैसे छोटा होगा यहां से एक चीज हट जाती है, मतलब ये वीडियो कॉलिंग नहीं हो पाएगी। जैसी bandwidth कम हो गई वीडियो कॉलिंग नहीं हो पाएगी, या फिर जो भी ऐसी जिसको bandwidth ज़्यादा चाहिए वो नहीं मिल पाएगा। तो आपने देखा ये मैंने एक पाइप बनाया, अब यहां से अगर पानी बह रहा है, कितना पानी मिलेगा आपको? मान लीजिए आपको दो लीटर पानी मिलता है एक मिनट में। मैं इसको कर देता हूं अब थोड़ा छोटा, आप देख रहे हैं, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा, इतना छोटा पाइप है तो एक मिनट में कितना आएगा, हो सकता है आधा लीटर आए। और इसी को मैं बढ़ा देता हूं, इतना कर देता हूं, अब आप सोचिए कितना आएगा आपको। अगर यहां से पानी आ रहा है तो एक मिनट में कितना आएगा, दस लीटर आ जाएगा साहब। तो ये bandwidth को इसी समझ, इसी तरीके से समझ लीजिए कि कितना डेटा, कितना इंफॉर्मेशन जा रहा है एक नेटवर्क में और किसी एक स्टिपुलेटेड टाइम में। तो जैसे थिकनेस बढ़ाएंगे, यानी जितना आप इसको bandwidth को थिक करेंगे, बड़ी करेंगे, उतना पानी आएगा, उतना डेटा आएगा। तो कहते हैं ना कि भाई यार इसकी bandwidth कितनी है, अरे बहुत कम bandwidth है यार, थोड़ा bandwidth बढ़ाओ इसकी, या ब-, तो आपका जितना डेटा आ रहा है वो डिपेंड करता है कि आपको bandwidth कितनी मिली हुई। क्या होता है कि कई ऐसे फ्रीक्वेंसी रेंज है, ऐसे फ्रीक्वेंसीज रेंज है, ये खरीदे जाते हैं बाकायदा, इसका ऑक्शनिंग होती है कि ये फ्रीक्वेंसी पे इतना पैसा फिर सरकार बेचती है तो लोग खरीदते हैं, मतलब सर्विस प्रोवाइडर खरीदते हैं, फिर इतना उन्होंने खरीद लिया, अब इतना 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 करके वो देते हैं आप लोगों को, इतना दे देंगे, इतना दे देंगे। और फिर इस पर बहुत सारी एक टेक्नोलॉजी लगती है, you know multiplexing की टेक्नोलॉजी लगती है, तो एक ही डेटा जो है वो बहुत सारे लोग यूज़ कर रहे होते हैं। तो ये जो छोटा छोटा पार्ट आपको मिलता है ना, वो bandwidth मिलता है। तो आपको कितना bandwidth मिलता मिल रहा है, उसने आपको फ्रीक्वेंसी रेंज कितना दिया हुआ है, वो मेन चीज़ होती है, और डेटा कितना आ रहा है। और इसको हम जो गिनते हैं वो गिनते हैं बिट्स पर सेकंड। आप ध्यान रखिएगा मैंने बी को स्मॉल लिखा हुआ है, जहां मैं बिट्स की बात करूंगा, बिट्स कुछ नहीं है, जीरो वन ही तो है, यही है zero one bits, binary digit होता है। तो बिट पर सेकंड, और बिट पर सेकंड से थोड़ा ऊपर आ जाइए, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर मैं इन आठ बिट को कंबाइन कर लूं इसको कंबाइन कर लूं तो ये क्या बन जाता है, एक बाइट बन जाता है। एक बाइट आठ बिट के बराबर होता है। तो इसी ये एक बिट पर सेकंड हो सकता है या बाइट पर सेकंड हो सकता है। तो यहां पर कैपिटल लिखा जाएगा, ध्यान रखिएगा, बिट पे हम स्मॉल लिखेंगे और बाइट पे हम कैपिटल लिखेंगे, राइट। तो बिट पर सेकंड और बाइट पर सेकंड ये होता है एनालॉग डिवाइसेस के लिए। एनालॉग जिसमें डिजिटल बात नहीं होती, जीरो वन वन जीरो नहीं होता है, बिट कितने जा रहे हैं, बाइट कितने जा रहे हैं। और यहां पर मतलब bit per second, byte per second, sorry, ये ये जो है ये ये डिजिटल के लिए, सॉरी सॉरी, जब मैं यहाँ डिजिट बता रहा हूं, ये डिजिट है तो ये डिजिट ही होंगे, मतलब बाइनरी से डील कर रहे होंगे। हाँ, अब आप एनालॉग की बात करिए। एनालॉग में क्या होता है, जैसे ये बिट बाइट तो इस तरीके से आता है, आपको इस तरीके से डेटा दिखा, मतलब इसका अगर मैं ग्राफ बनाने की कोशिश करूं या फिर इसका पल्सेटिंग वे बना के बनाने की कोशिश करूं, लेकिन एनालॉग में इस तरीके से आता है जो पुराने जमाने में चलता था, आज भी चलता है। तो ये जो है वो हर्ट्ज में नापा जाता है। किसमें? एनालॉग नापा जाता है हर्ट्ज में bandwidth, और डिजिटल नापा जाता है बिट पर सेकंड या बाइट पर सेकंड। अब इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, जरा इसको मैं क्लियर कर दूं, अपने पास जगह की लिमिटेशन है। यहां पर आइए, डेटा ट्रांसफर कैसे हो रहा है उसको हम बिट पर सेकंड में नापेंगे। जैसे आपने कहा वन किलो बिट पर सेकंड, ध्यान रखिएगा स्मॉल लिखा हुआ मैंने, इसका मतलब क्या है, वन किलो मतलब एक हजार, एक हजार बिट जा रही है पर सेकंड, ये क्लियर हो गया। अगर हम कहें कि वन मेगा बिट पर सेकंड, तो इसका मतलब जा रहा है थाउजेंड, यहां ले आइए इसको केबीपीएस, यानी थाउजेंड, इस किलो को भी थाउजेंड कर देते हैं बिट पर सेकंड, मतलब दस की घात छह, टेन की पावर सिक्स बिट पर सेकंड हो गया, वन एमबीपीएस ये हो गया। वन जीबीपीएस क्या होगा, ये होता है वन थाउजेंड, इसको यहां ले आइए, वन थाउजेंड एमबीपीएस। एक एमबीपीएस तो देख ही लिया आपने, टेन की पावर सिक्स, इसको भी टेन की पावर थ्री लिख देते हैं, तो कितना हो गया, वन जीबीपीएस हो गया टेन की पावर नाइन जीबी ये बिट पर सेकंड। ऐसे आगे भी जा सकते हैं, टेरा पे जा सकते हैं, टेरा टेन की पावर ट्वेल्व हो जाता है, एक टेरा होता है वन थाउजेंड, मतलब वन थाउजेंड जीबीपीएस।